Hi मैं हूँ Jatinder Pal Singh और लास्ट वीडियो में मैंने आपको WordPress के अंदर यूसर सेक्शण के बारे में बताया था और इस वीडियो मैं आपको टूल सेक्शण के बारे में बताऊँगा तो टूल सेक्शं के अंदर हमारे पास तीन ओपशimi Vegard, Available Tools, Import, Export तो सबसे पहले मैं आपको available tools के बारे में बता देता हूँ जब आप इस link पे click करेंगे तो आपके पास ये page open हो जाएगा इस page पे आपको WordPress की तरफ से by default जो tools available होते हैं वो नजर आएगे यहां पे देखिए पहला है press this और दूसरा open press this और अगर आप scroll down करके देखेंगे तो आपको ये भी नजर आएगा categories and tags converter तो सबसे पहले मैं आपको press this tool के बारे में बता देता हूँ ये tool हम तब use करते हैं अगर हम किसी website की कोई post पसंद आती है और हम उसे अपनी website के अंदर share करना चाहते हैं या मालेजे कोई हमारी ही दूसरी website है उसमें हमने कोई post करके रखी है और मैं उसे अपनी इस current website के अंदर share करना चाहता हूँ तो ये press this tool किसी post, images या videos को अपनी website पे share करने के लिए use होता है तो अब मैं आपको बता देता हूँ इस use कैसे करते हैं इस tool को हम drag करके अपनी bookmark के अंदर drop कर देते हैं तो ये आपके पास bookmark की तरह save हो जाता है तो अब आप अगर किसी भी website पे जाएंगे वहाँ पे आपको कोई post पसंद आती है तो आप इस press this button पे click करेंगे तो वो आपकी website पे publish होने के लिए ready हो जाएगा मैं आपको practically करके बताता हूँ इससे कैसे करते हैं मैं YouTube से अपनी कोई video को share करके देखता हूँ तो मैं YouTube में search करता हूँ JP Web ये मेरा channel है मैं इस पे click करके किसी video को share करता हूँ मालीजे मैं इस video को share करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे click करके इस press this button पर click कर देता हूँ ये आपके internet की speed पर depend करता है कि कब ये page show होगा ये देखिए मेरी उस video का title आचुका है और ये दो editor आचुके हैं visual और text text के अंदर हमारे पास coding नजर आती है अगर मैं visual पर click करता हूँ तो ये देखिए मेरी video का link यहाँ पर आ चुका है अब मैं इस screen को थोड़ा छोटा कर लेता हूँ ताकि मुझे ये publish button नजर आ जाए मैं यहाँ पर publish button पर click करता हूँ तो अब ये देखिए मेरी website के अंदर ये post आ चुकी है मैं इसे close करके अपनी website में आपको show करता हूँ यहाँ से मैं website को visit करता हूँ ये देखिए हमारे recent post के अंदर मेरी youtube video का title आ चुका है मैं इस पर click करता हूँ तो ये देखिए ये उसका title responsive website template design in bootstrap with easy steps और ये उस video का link मैं इस video पर click करता हूँ तो वो मेरी video यहाँ पर play हो जाएगी अब मैं यहाँ से इस video को देख सकता हूँ full screen करके मैं escape करके बाहर आता हूँ और इसे close कर देता हूँ और अपने admin panel में दुबारा आ जाता हूँ अब यहाँ पर आपको पता चल गया होगा कि press this button को कैसे use करते हैं और इसका क्या purpose है ठीक इसी तरह यह open press this tool है जो mobile के लिए ज़्यादा तर use होता है ठीक उसी तरह जैसा मैंने आपको computer पर करके बताया इस tool को use करके आप अपने mobile पर किसी website post को share कर सकते हैं उसके बाद हमारे पास है categories and tags converter यह tool आप तब use कर सकते हैं अगर आप अपनी website के अंदर जो categories हैं उनको tags में convert करना चाहते हैं या tags को categories में convert करना चाहते हैं तो इसे use करने के लिए आप या तो इस link पर click कर सकते हैं यह यह link आपको import के अंदर भी मिलेगा यह देखिए categories and tags converter तो मैं यहाँ पर click करता हूँ तो उस tool को use करने के लिए सबसे पहले मुझे categories to tags converter यह plugin इंस्टॉल करना पड़ेगा तो मैं यहाँ पर install now पर click करता हूँ यह देखिए यह plugin डाउनलोड होकर install हो चुका है अब मैं इसे activate कर देता हूँ तो यह देखिए सबसे पहली option मेरे पास नजर आ रही है categories to tags यह tags to categories means आप किस चीज़ को convert करना चाहते हैं categories को tags में convert करना चाहते हैं यह tags को categories में तो मैं यहाँ पर click कर देता हूँ categories to tags तो मेरे पास मेरे website के अंदर जो categories हैं वो सारी यहाँ पर show हो चुकी है आप जिस category को tags में convert करना चाहते हैं आप उन्हें यहां से सलेक्ट कर सकते हैं यहां Check All की Option पे टिक करके आप सारी Categories को Convert कर सकते हैं तो जब मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा Convert Categories to Tags तो मेरी website की सारी Categories हैं जो वो Tags में Convert हो जाएंगी तो मैं इसे Convert नहीं करूँगा मैं बस आपको इसका यूज बताना चाहता था कि क्या होता है ताकि अगर आपको आपकी website हैंडल करते वक्त इस चीज की ज़रूरत पड़े तो आप इस टूल को यूज कर सके अब अब अवेलेबल टूल के अंदर हमारे पास जो तीन टूल अवेलेबल थे अब मैं इंपोर्ट सेक्षिन पे मूव करता हूँ अगर आप यहाँ पे टॉप पे देखेंगे तो आपके एक लाइन नजर आएगी इसका मतलब है कि अगर आपके पास कुछ पोस्ट या कमेंट्स किसी दूसरे सिस्टम में है तो वर्ट प्रेस उन्हें इस वेबसाइट के अंदर import कर सकता है तो किसी दूसरी वेबसाइट या किसी दूसरे सिस्टम से अपनी पोस्ट और कमेंट्स बगएरा को import करने के लिए आप इन importer को use कर सकते हैं आप bloggers use कर सकते हैं live journal use कर सकते हैं RSS feed यूज़ कर सकते हैं या Tumblr यूज़ कर सकते हैं लेकिन मैं आपको WordPress के बारे मैं बता रहा हूँ तो इसलिए मैं आपको यहां पर बताता हूँ कि WordPress के अंदर हम कैसे अपने data को import कर सकते हैं तो यहां पर अपनी मैं local पर दूसरी website उपन करता हूँ जिसमें से सबसे पहले मैं कुछ data export करूँगा और फिर इस website के अंदर मैं import करूँगा तो मैं यहां पर न्यू विंडू में अपनी दूसरी website open करता हूँ यह देखिए यहां पर मैंने अपनी दूसरी website के अंदर log-in कर लिया है अब इसमें मैं यहाँ पे Tools के अंदर Export पे क्लिक करता हूँ जिससे आपको Export की Option भी समझ लग जाएगी तो यहाँ पे जब हम Export करते हैं तो सबसे पहली Option हमारे पास होती है कि आप Website का सारा Content एक्सपोर्ट करना चाहते हैं या सिर्फ Post या Pages या Media तो आप जो भी Export करना चाहते हैं इन Options में से वो Select कर सकते हैं अगर तो आप चाहते हैं कि इस Website का सारा Data जिसके अंदर हमारे पास Post, Pages, Comments, Custom Fields, Terms या Navigation Menu Bars और Custom Post ये सारी चीज़े आती हैं तो अगर मैं All Content एक्सपोर्ट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे Download Export File पे क्लिक कर दूँगा लेकिन अगर मैं सिर्फ Post एक्सपोर्ट करना चाहता हूँ इस Website से तो मैं यहाँ पे Post पे क्लिक करूँगा तो मेरे पास आगे Options नजर आएंगी कि आप कौन सी Category की Post एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से मैं All पे क्लिक कर देता हूँ कि सारी Categories की Post मेरे पास Export हो जाएं और उसके बाद Authors की Option है कि किस Authors की Post आप Export करना चाहते हैं यहाँ पे भी मैं All रहने देता हूँ और यहाँ पे Dates की है Option कि आप किस Date से लेकर किस Date तक का Data Export करना चाहते हैं तो उसके बाद हमारे पास Status के अंदर भी कुश Option हैं कि आप Published, Schedule, Draft, Pending या Private इन में से कौन से Status की Post को Export करना चाहते हैं तो यहाँ पे भी मैं All कर देता हूँ तो In Short मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे सिर्फ मैं इस Website के Post को ही Export कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे Download Export File पे क्लिक करता हूँ जब आप Download करेंगे तो आपको XML Format में एक File Export होकर मिल जाएगी अब यह देखिए File Download हो चुकी है मैं इसे Folder में Open करता हूँ और अब इस File को मैं अपनी इस Website में Import करूँगा Import करने से पहले मैं आपको इसके Post दिखा देता हूँ All Post पे क्लिक करके ताकि आपको थोड़ा सा Idea हो जाए कि इसके अंदर कौन कौन सी Post है यह देखिए इसके अंदर यहाँ पे यह पोस्ट है और अब दूसरी Website मैं आपको Show करता हूँ कि इसके अंदर कौन से Post है यह देखिए अब मैं इन सारे Post को अपनी इस Website में Import करने जा रहा हूँ जिसकी मैंने यह फाइल डाउनलोड करके रखी है तो अब मैं अपनी इस Website में आकर यहाँ पे Tools के अंदर Import की Option पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे WordPress पे क्लिक करता हूँ क्योंकि मेरी दूसरी Website WordPress में है तो Import करने से पहले मेरे पास यह पेज ओपन हुआ है जिससे मुझे यह समझ में आ रहा है कि मुझे सबसे पहले WordPress Importer Plug-in को इंस्टॉल करना पड़ेगा तो मैं यहाँ पे इंस्टॉल नाओ पे क्लिक करता हूँ तो यह देखिए मेरे पास WordPress का जो Importer Plug-in है वो इंस्टॉल हो चुका है अब मैं इसे Activate and Run Importer पे क्लिक करता हूँ तो यह Activate होकर Run हो जाएगा अब देखिए मैं Importer पे क्लिक करूँगा तो मेरे पास वो Options नज़र आएंगी पहले ही की तरह मैं यहाँ से अगर WordPress पे क्लिक करूँगा तो मुझे उस Plug-in को इंस्टॉल करने के लिए नहीं बोलेगा क्योंकि मैं Importer Plug-in इंस्टॉल कर चुका हूँ अब मैं यहाँ से अपनी वो फाइल चूज करूँगा यह मेरे फाइल डाउनलोडर में पड़ी है यह देखें मेरे फाइल मैं यहाँ से इसे डबल क्लिक करके इंपोर्ट करता हूँ और Upload File and Import बटन पे क्लिक कर देता हूँ तो उसके बाद आपके पास यह पेज ओपन हो जाएगा जिसके अंदर यह मेसेज आ रहा है कि आप इन सभी पोस्ट को अगर किसी ओथर को असाइन करना चाहते हैं तो यहाँ से वो ओथर स्लेक्ट कर सकते हैं लेकिन मैं डिरेक्टली यहाँ पे Submit पे क्लिक करता हूँ यह देखिए मेरे पास यहाँ पे मैसेज आ चुका है All Done means जो आपने इंपोर्ट किया है वो सारा कुछ इंपोर्ट हो चुका है अब मैं यहाँ पे पोस्ट पे आके देखता हूँ कि वाकई में वो इंपोर्ट हो चुका है या नहीं तो यह देखिए यह पोस्ट इंपोर्ट हुई है यह पोस्ट इंपोर्ट हुई है यह और यह मैं आपको यहाँ पे दूसरी वेबसाइट में भी दिखा देता हूँ यह देखिए इसके अंदर यह पोस्ट थी This is ड्रैक लिंक जो यहाँ पे आ चुकी है उसके बाद This is for test यह है Tutorial about WordPress तो यह देखिए मैं स्क्रोल डाउन करके देखता हूँ नीचे Tutorial about WordPress Authors first post Tutorials on HTML Authors first post स्क्रोल डाउन करके देखता हूँ तो यह देखिए Tutorials on HTML भी आ चुकी है Means इसके जो सारे पोस्ट थे वो यहाँ पे इंपोर्ट हो चुके हैं तो मैं उमीद करता हूँ कि आपको टूल्स के अंदर यह जो तीनों आप्शन्स हैं Available Tools, Import और Export इन तीनों के बारे में अच्छी तरह से पता चल गया होगा कि इनका क्या यूज है अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज मेरे वीडियो का लाइक जरूर करें और लाइक करने के साथ साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को भी सबस्क्राइब करें थैंक्स पर वाचिंग, टेक केर